Hello guys, welcome to Psycho IAS। तो हमारे एक सब्सक्राइबर का सवाल था कि क्या हम पेपर वन और पेपर फाइव, ये जो पांच पेपर होते हैं, इनको हम किसी एक मीडियम में दे सकते हैं और जो हमारा मनोविज्ञान का जो optional psychology optional है उसको किसी दूसरे लैंग्वेज में मींस इंग्लिश या हिंदी में दे सकते हैं। तो उसको हम देखते हैं कि ये पॉसिबल है या नहीं। ठीक है, तो सबसे पहले आप सेंटर सेलेक्ट करेंगे, जो भी आपका सेंटर है उसको सेलेक्ट करेंगे। मान लीजिए दिल्ली सेलेक्ट करते हैं और मान लीजिए कोई हिंदी माध्यम का विद्यार्थी है जो पेपर एक से पेपर चार हिंदी भाषा का उपयोग करके वो देना चाहता है अपने सारे पांचों पेपर। ठीक है, तो यहाँ पे वो इजीली सेलेक्ट कर सकते हैं कि hindi medium से हम पेपर देंगे। ठीक है, उसके बाद यहाँ पूछा जा रहा है आपसे optional सब्जेक्ट। ठीक है, तो जैसे आपका optional होगा psychology, तो उसको सेलेक्ट करते हैं psychology को। देन फिर आपको पूछ रहा है छठे और सातवें पेपर के वैकल्पिक विषय का भाषा माध्यम। ठीक है, यहाँ पे कौन सा मीडियम आप सेलेक्ट करना चाहेंगे आपके psychology पेपर के लिए, यानी कि मनोविज्ञान पेपर के लिए। ठीक है, तो यहाँ पे आपके पास दो ऑप्शन दिखाई देते हैं, एक है हिंदी और दूसरा है अंग्रेजी यानी कि इंग्लिश। मीन्स कि हिंदी माध्यम का कोई भी विद्यार्थी जो सारे मेंस के पेपर हिंदी माध्यम से देता है, हिंदी भाषा का उपयोग करके देता है, वो जब optional का पेपर देंगे psychology मनोविज्ञान का, तो उनके पास ये ऑप्शन दिया हुआ है, चाहे तो वो हिंदी भाषा का इस्तेमाल करके अपना पेपर दे सकते हैं या फिर इंग्लिश का इस्तेमाल करके भी वो पेपर दे सकते हैं। ठीक है, तो ये डाउट अब आगे आपको नहीं रहना चाहिए कि क्या hindi medium वालों को पेपर हिंदी में देना कंपलसरी है। नहीं, अगर आप चाहते हैं, अगर आपकी पकड़ इंग्लिश भाषा में अच्छी है तो ये जो आपको चुनौती मिल रही है यहाँ पे, इसका उपयोग करें। ठीक है, आप यहाँ पे हिंदी ले सकते हैं, पांचों पेपर आप हिंदी में दीजिए और यहाँ पे छठवां और सातवां जो पेपर है उसको भी हिंदी में दीजिए, या फिर अगर आपको अंग्रेजी आती है, इंग्लिश से आप psychology पढ़ी है, तो आप इंग्लिश भी सेलेक्ट कर सकते हैं और इसके बाद आप अपना एग्जाम इंग्लिश में दे पाएंगे psychology का। जो सारे पांच पेपर होंगे वो आपको हिंदी में ही देने होंगे, हिंदी में ही आपको लिखना होगा, लेकिन जो psychology मनोविज्ञान का है वो जब आप आंसर लिखेंगे तो वो अंग्रेजी में लिख सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आप सेलेक्ट कर देंगे, अगर आप इनमें से किसी भी राज्यों के निवासी हैं तो नो कर दीजिए। ठीक है, और यहाँ पे आपको पेपर ए के लिए इंग्लिश जो है कंपलसरी है, तो आपको इंग्लिश यहाँ पे दिखाई नहीं देगी। ठीक है, तो आप अपने सुविधा अनुसार असमीज, बंगाली, बोडो, गुजराती, हिंदी, तो मोस्टली सब हिंदी सेलेक्ट करते हैं, तो यहाँ पे आप हिंदी का पेपर दे सकते हैं आपके पेपर ए के लिए। तो ये हमारे एक सब्सक्राइबर थे, उनका डाउट था कि क्या हम सारे पेपर एक भाषा में और दूसरे जो optional पेपर है वो अलग भाषा में दे सकते हैं, तो बिल्कुल दे सकते हैं। ठीक है, लेकिन अगर हम बात करें यहाँ पे इंग्लिश की, अगर मान लीजिए कोई english medium का विद्यार्थी है, जो ऐसा काफी कम केसों में होगा, उसने अगर psychology लिया है तो उसके पास क्या ऑप्शन है, उसके पास सिर्फ इंग्लिश का ऑप्शन है, वो हिंदी माध्यम में अपने उत्तर नहीं लिख सकता। ऐसा यूपीएससी का मानना है कि जो पांच पेपर अंग्रेजी में लिख रहा है वो optional भी अंग्रेजी में ही लिखेगा। ठीक है, लेकिन यहाँ पे हिंदी भाषा वालों के लिए एक सुविधा उन्होंने दी है कि अगर आपको psychology में हिंदी माध्यम से कठिनाई हो रही है या आपको समझ में नहीं आ रहा है, हमारे होते हुए वैसा हो नहीं सकता, तो आप क्या कर सकते हैं, हिंदी और इंग्लिश में से इंग्लिश का उपयोग करके आप साइकोलॉजी की जो आंसर राइटिंग है वो अंग्रेजी भाषा में कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ आपका ये डाउट क्लियर हुआ होगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।